डर भी लग जाता है कभी कभी आपको, डर भी जाते हैं प्रेस से क्या सर कि अब अगला स्टैंडर्ड क्योंकि आपका बढ़ चुका है।
मगर दबंग का क्या डायलॉग था?
दबंग का बहुत
थप्पड़ से डर नहीं लगता है साहब, प्यार से।
प्यार से लगता है, तो इतना प्यार आपको मिल रहा है तो कितना डर रहे हैं आप?
नहीं, डर नहीं, मतलब अच्छा लगता है आपके कोलीग से आपको तारीफ और प्यार जब मिलता है तो वह अच्छा लगता है।
जी, एक दारोमदार ये आपके ऊपर कंधों पर ये आ गया कि जो आपकी अगली फिल्म होगी वो इससे भी दिग्गज हो, महले पे दहला हो, तो कोई स्क्रिप्ट अभी आपने तैयार की है कि इसी की तैयारी है?
मैं ऐसे ऐसी हर फिल्म नई एक नई चुनौती, नई जर्नी होती है और वो नई शुरुआत होती है। मैं उस तरह से देखता ही नहीं हूँ। अगर पिछली फिल्मों के साथ उनकी तुलना करते रहूँ तो आगे काम ही नहीं हो पाएगा ज़िंदगी में।
क्योंकि सर फिल्म पूरी तैयार हो चुकी है, लोग देख रहे हैं, सराह रहे हैं उसको, तो अब आपको कमी नज़र आती है कि इस जगह थोड़ी ये कमी रहेगी, मैं काश मैं कर पाता ये चीज़?
एक ही कमी है फिल्म में, और बताओ क्या है?
आप बताइए।
डायरेक्टर बदल देता मैं। <laughs>
तो सर अभी कैसे लेते हैं सर आप अपनी तारीफों को, या आपका बड़ा क्रिटिक कौन है आपके फैमिली में, आपके फ्रेंड्स में, कौन आपका बड़ा क्रिटिक है जो आपको सच बोलता है कि यार ये चीज़ आपने ऐसी की?
नहीं नहीं, अरे नहीं नहीं, ज़्यादातर जो जिनको मैं अपना दोस्त और करीबी मानता हूँ वो मेरे सबसे बड़े क्रिटिक भी है और सबसे अच्छे दोस्त भी है। तो और मेरे टीम के लोग हैं वो मतलब क्रिटिकल होते हैं, मुझसे लड़ते हैं। मेरे परिवार के लोग हैं। मैं खुद अपने काम को लेकर बहुत क्रिटिकल होता हूँ, तो कभी-कभी मुझे लोग कहते भी हैं कि थोड़ा कम हो अपने काम के प्रति इतनी क्रिटिकल हो गया, कर दिया, एक बार कर दिया फिर भूल जाओ।
ओके हंसल, अगर बात करें हम आपके बॉलीवुड फ्रेटर्निटी के जो लोग हैं, उन्होंने आपको कॉम्प्लीमेंट्स ऑफ इसके बारे में थोड़ा कुछ कहा भी होगा कि आप यहाँ पे सुधार सकते थे, but how do you see at Friday box office collection audiences के लिए आप किस तरह?
ये प्रेडिक्ट करना मेरे लिए मुश्किल है। देखिए, मैंने शायद जितेंद्र जी ने एक बार कहा था कि भाई दो तीन चीज़ें जिसका कोई आज तक कोई ढूंढ नहीं पाया है इलाज। एक है मतलब गंजेपन का और box office, Bollywood box office का, इन दोनों का मतलब आज तक सही उपाय किसी को नहीं मिला है।
नहीं सर, फिर भी काफ़ी अच्छी फिल्म जा रही है, सभी से रिव्यू मिल रहा है, काफ़ी आपने रोड शो भी किया था आज, तो भी कुछ तो उम्मीद होगी फिल्म को लेकर।
उम्मीद है, उम्मीद, हाँ, हम फिल्म बनाते हैं इस उम्मीद के साथ कि लोग आए, देखे, और जिस तरह से हमें रिस्पांस मिल रहा है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोग आए, फिल्म देखे और फिल्म अपने साथ ले जाए, घर ले जाए, इन कैरेक्टर्स को अपने साथ घर ले जाए और थोड़ा सा प्रेरित हो।
फिल्म की बात करें तो क्या लगता है इस फिल्म के बाद ऑडियंस के टेस्ट जो है कुछ बदलते नजर आएंगे?
नहीं नहीं, ये एक फिल्म से तो नहीं बदलेंगे, लेकिन फिल्म्स हमें बनाती रहनी पड़ेगी जिससे ऑडियंस का टेस्ट बदले, वो मतलब कुछ नया देखने की आदत डाले। तो मैं उम्मीद यही करता हूँ, हम फिल्म बनाते हैं सोच के कि चलिए अगर अगली फिल्म से ऑडियंस का टेस्ट थोड़ा बदलेगा, वो और अलग तरह की फिल्म देखना चाहेगा, तो बस वही प्रयास रहता है।
Thank you so much and all the best.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
थोड़ा।
Rolling rolling.
तो sir,
घायल गारंटी है film
sir, क्या टिप्पणी करेंगे फिल्म के बारे में? आपके कंस्ट्रक्शन पे क्या बताएं, कैसी लगी फिल्म और क्या आपको आपके जहन को छू गया?
जितना मैंने सोचा था, जितना मैंने सुना था इस फिल्म के बारे में, उससे कई ज़्यादा मुझे ये फिल्म पसंद आई। बहुत ही एक इमोशनल फिल्म थी, बहुत ही गट रेंचिंग फिल्म थी। और जो performances Manoj sir and Rajkumar, I am completely like overwhelmed by the performances, and I'm so happy that these kind of films are being made, these kind of subjects are being tackled, and audiences are going to be watching this kind of films. I'm happy that we as an audience are open to this kind of content. Otherwise, you wouldn't have. I think in the last couple of years, you wouldn't have found so many people backing a film like this. You wouldn't have found people being a part of a film like this. So it's a good, very healthy trend, and I'm genuinely, genuinely happy that a filmmaker like Hansal is brave enough to put out a film like this, and all the actors and the people who are backing, heroes and all are backing such good content.
Sir, जो स्टार्स बहुत अभी हाईली पेड हैं सर, वो ऐसे प्रोजेक्ट्स पकड़ने से बहुत डरते हैं ताकि उनका कहीं स्टारडम कहीं खो ना जाए। तो कितना गलत है क्योंकि पब्लिक ने आपको इतना अच्छी फिल्मों में वॉच किया और आप फिर आप सेफ साइड चुनते हैं, कमर्शियल फिल्म्स देखते हैं, तो कितना सही है और कितना गलत है, कितनी ड्यूटी बनती है
ऐसा बिल्कुल नहीं है। I think बड़े स्टार्स भी मैं because I interact with, I know that they are also looking for material, they are also looking to do something different. And ऐसा नहीं कि वो ऐसा छोटी फिल्म करने से डरते, बिल्कुल ऐसा नहीं है। They want to take chances, but because certain films require a certain scale, certain budget. So when they do a film like that, they also make sure that it is scaled down in such a way that the budgets need to be correct enough to justify the film. So I'm sure that and you will see you are definitely bigger stars are also taking chances and doing films like this. So ऐसा नहीं कि नहीं कर रहे, कर रहे, उतना नहीं कर रहे जितना करना चाहिए, but definitely कर रहे।
any scene of the film it touches your heart?
ऐसा I think the whole film only you left when you're walking out of the film, I think the whole film only stays with you. Each and every moment was, it was quite gut-wrenching. But particularly, I think that one moment of, because Manoj sir was phenomenal in all the scenes that he was in. But for me, I think the last scene of, I don't want to ruin the movie, but that funeral scene of Rajkumar was, I think, very, very beautiful. I think that I'm sure that scene will not leave me for a long time.
तो at the last Rajkumar dies in the film.
No, he doesn't die, and I'm not giving away the plot of the film. If I'm putting out an interview, why would I spoil the film for anyone?
Exactly.
Nobody's dying in the film. I'm not.
क्योंकि Sir वज़ीर एक थ्रिलर थी, तो आप भी चाहेंगे ऐसा कोई सब्जेक्ट उठाना, ऐसा संवेदनशील विषय जो आप जनता को दिखा सके, बिल्कुल out of the box.
<laughs> For sure, एक कहानी की बात है। अगर एक कहानी, it's not like I know just because I'm making thrillers, I'll only make thrillers. I would love to make films like this. I would love to tackle different kind of subjects. As a filmmaker, you want to keep challenging yourself.
जैसे filmmakers are also artists, like actors keep challenging themselves and to do different roles. As filmmakers also, we would like to do different kind of films, and I would definitely love to do a film like this.
Wish you all the best.
Thank you, thank you.
Thank you sir.
Ma'am,
Thank you. एक सेकंड, मुझे तुम्हारी कार है ड्राइवर? मुझे बताओ कि तुम क्यों छोड़ के आ गए तुम लोगों ने ज़्यादा ask them if you're going somewhere. क्यों? कोई प्लान नहीं है ना? Ask them ना if you want to go somewhere.
Arjun sir, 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 Arjun sir,
Sir, one photo please.
Arjun sir,
और किसका गाड़ी है? सही हुई होगी यार। प्रीति रे।
Manoj sir, sir please one picture. थोड़ा पीछे। हाँ ma'am, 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 please one picture together. Thank you. Thank you sir.
मालूम है। जल्दी आओ, आधे लोग।
इधर ही बस।
हो गया।
And what were you saying कि कुछ करके कुछ What were you saying?
सर एक मिनट।
Sure.
Thank you.
बाबा
ये थोड़ा पीछे थोड़ा पीछे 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 पीछे।
पीछे पीछे बेटा, पीछे बेटा, पांडे सर आया।
पांडे जी उधर ही रुकिए बस सर।
अरे सर ज्यादा कोने में जाए, झाड़ आ जाएगा सर। थोड़ा सा ये साइड, थोड़ा सा ये साइड।
जी थोड़ा पीछे आ रहा है, विद्युत पीछे ना भाई।
सर ये कोने से स्टार्ट कीजिए।
पीछे कैमरा बेटा, पीछे
नहीं ये कॉर्नर, ये कॉर्नर। या thank you
sir. एक मिनट
सर यहाँ देखिए, सामने सामने।
बाजू में उनके।
सर। इसके पास फ्लैश नहीं है इसलिए थोड़ा टाइम इसको दीजिए। ये इसके पास फ्लैश नहीं
सर, उसके बाजू में।
सर यहाँ देखिए वापस। सर यहाँ पर सामने सामने, हाँ जी, thank you.
यहाँ पे centre centre इसके पास, बस बस।
आप थोड़ा पीछे आ जाओ ना मैडम, आपके लेफ्ट से स्टार्ट कीजिए।
या मैम लुक स्ट्रेट,
नहीं पीछे आना यार, जूम करना पीछे।
देना ये देख देख देख।
Ma'am extreme right.
Ma'am आपके लेफ्ट में देखिए ma'am.
look straight, look straight ma'am, look ma'am, look straight.
Second left, second left
यहाँ पे
ma'am, left.
Ma'am right में देखिए।
हो गया।
One more to your right ma'am, excuse me, one
पीछे आके जूम करना यार।
मेरे आगे
more one more one more.
इसके पास फ्लैश नहीं है ma'am, Just one more.
आगे था वो दिखा रहा था।
एक second, thank you so much.
फ्लैश क्यों नहीं लाए रे?
हो गया।
फ्लैश क्यों नहीं लाए रे?
नहीं रे, excuse me ma'am.
Lauren, Lauren
Lauren Lauren one picture.
Okay ठीक है ठीक है।
चलो नहीं मारेंगे तेरे को,
निकालो जाने जाने का
नहीं मारेंगे इसको।
सच में
नहीं मैं शांत नहीं रुक सकता।
जगह दो जगह दो जगह दो। ओ दादा एक सर
सर सर एक फोटो जस्ट 2 सेकेंड सर। चलो इसका भी कैसे
दादा दादा
कैंसिल इसका भी। जाने दो जाने दो।
ओके अतुल सर एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
अरे एक मिनट बस इथे थांबा, इथे थांबा।
सेंटरला सेंटरला
अतुल सर
लेफ्टला बघा दादा, लेफ्टला बघा, लेफ्टला
sir right में,
सामने सामने। सर इसके पास फ्लैश नहीं है सर, एक मिनट होल्ड कीजिए ना इसके सर। नहीं टाइम लगता है सर इसका।
thank you
आप अपने लेफ्ट में देखिए सर, पहले लेफ्ट
बस बस बस।
आप सामने देखिए।
से स्टार्ट।
सर राइट में एक और, एक और।
नहीं सर इसके पास फ्लैश नहीं है ना सर।
एक और सर, सॉरी।
फिल्म के बारे में जानना है, कैसे लगी फिल्म?
ओके rolling.
अरे Film बननी बड़ी ज़रूरी थी और बहुत अच्छा है हंसल ने बनाई। I think Manoj Bajpayee best performance ever. मैं तो अभी हिला हुआ हूँ, मैं बाद में बात करूँगा।
अच्छा, अगर परफॉर्मेंस की बात करें राजकुमार के बारे में,
यार सबने अच्छा काम किया। एक फिल्म अभी ये फिल्म थोड़ा अलग, मैं बाद में बात करूँगा। मनोज बाजपेयी जिस लेवल पे जा चुके हैं इस पिक्चर में, वो बहुत ही बहुत कमाल की परफॉर्मेंस है दोनों की, सारे एक्टर्स के।
सर जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि बात नहीं कर पा रहा हूँ, क्या चीज़ आप फील कर पा रहे हैं फिल्म के बारे में?
आप फिल्म देखिए, आप समझ सबको ये फिल्म देखनी चाहिए, सबको ये फिल्म देखनी चाहिए। और हर उस आदमी को जो मोरालिटी का झंडा लेके घूमता रहता है इस देश में, सबको देखनी
अनुराग सर, आप बहुत कम मिलते हैं हमें। What's keeping you busy these days?
Work.
है ना?
Sir right में देखिए।
sir सामने देखिए, देखिए सर सामने सामने।
अरे यार तुम उधर नहीं लगाया क्या?
सर राइट में।
सर इसके पास फ्लैश
अनिल
फ्लैश नहीं है सर, टाइम लगता है इसका। एक मिनट सर होल्ड अरे रुकना मनोज, thank you, thank you.
देखिए सर, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, Left
हो गया, हो गया, हो गया। Thank you sir.
किधर ये
है।
जैकी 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 आपके लेफ्ट में स्टार्ट कीजिए सर।
देखिए सर, देखिए सर, एक मिनट जस्ट
एक मिनट, एक और
सर सामने देखिए सर, राइट में सर, इसके पास फ्लैश नहीं है थोड़ा।
राजा बबलू भाई, आप ही का साउंड आ रहा है।
हाँ देखिए बाइट, देखिए
Jackie, Jackie bite.
हाँ सॉरी।
कैसे हो आप लोग?
All good, all good. आप बताइए।
यस,
आराम से, आराम से, आराम से,
कैसे हो दादा? एक्टर हैं और मनोज सर तो अच्छे एक्टर ही हैं, बट इस फिल्म में I think वो कहीं और ही पहुंच गए हैं, वो कहीं और ही पहुंच गए हैं।
तो जैसा आप बता रहे थे कि एक्टिंग क्लासेस आप जाएंगे तो आप अप्रोच करेंगे आप अभी मनोज जी को?
मनोज सर के पास इसके बाद टाइम नहीं होगा, but he is too good. I know him for 15 years. मैं जब बहुत मोटा था, हम साथ में वर्कआउट करते थे बाबेरेन में, तो मैं वही कह रहा था कि सर I think इस बार जिम के लिए नहीं, इस बार एक्टिंग क्लासेस के लिए आपके पास आना पड़ेगा।
एंड जैसा आपने बताया रियलिस्टिक सिनेमा आजकल बॉलीवुड में एक ट्रेंड चला है, तो can we also see you being part of one such film?
या हाँ, I would love to be a part किसी भी डायरेक्टर को या किसी भी प्रोड्यूसर को या कहाँ जिन्हें भी लगे कि मैं फिट होता हूँ and I deserve the role, I would love to be a part of films like this and be able to depict a character like this. Thank you so much.
Thank you.
Radhika.
Radhika ma'am, कैसी लगी फिल्म आपको?
बहुत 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 बढ़िया है फिल्म, बहुत ही सेंसिटिव है, बहुत बहुत अच्छी बनाई है और सबके काम बहुत अच्छे हैं। मनोज और राजकुमार और सभी के काम बहुत ही मतलब it's a film you have to go watch it on in a screen.
क्योंकि इन कलाकारों ने पहले भी ये काम किया हुआ है, तो आप नहीं मानती कि कहीं ना कहीं कहानी मेन हीरो थी?
सॉरी,
कहानी मेन हीरो थी, कहानी ने बहुत बड़ा पार्ट अदा किया है।
फिल्म की कहानी hero है।
of course कहानी तो है ही बहुत बहुत बड़ा part, but director, writer, actors, everybody they made such a good film. कहानी है वो पोर्ट्रे करना, वो हमारे तक पहुंचाना, किस तरीके से पहुंचाई गई है कहानी, वो बहुत ही मायने रखती है चीज़।
फिल्म को नेशनल अवार्ड दिया जाएगा क्या लगेगा?
वो मुझे पता नहीं, पर फिल्म देखिए आप ज़रूर।
आपकी मांझी फिल्म भी काफी
यार मुझे बहुत
ready.
Yeah.
So ma'am, how was the film?
Oh, the film is great. Rajkumar Rao is definitely one of my favorite actors. Everyone's going to Hollywood right now, and I think he should be the <laughs> next one, actually.
Any best part of the film you like the most?
I like the acting. It was actually the least commercial Bollywood type film that I've seen lately, and I appreciate that. I really appreciate really good acting. So it's a kind of a heavy subject, so you kind of leave with a heavy heart, but a lot of hope and inspiration for the future.
Did you cry in the film? Did you cry in the
I didn't cry in the film. It's been a rough day, so I kind of got that out of my system, but it definitely touches you. It's an ongoing problem, not just in India, but all over the world. People are fighting for their rights.
So do you support Section 377?
I do. I have a lot of friends. I'm from Los Angeles, and I have a lot of homosexual friends, and I come from the arts, and I have, I believe everyone has the right to their own preference. I do.
क्या हुआ?
हाथ में पकड़ा दिया है, वायर लगाना भी नहीं भाई।
तो दो कैमरे होने चाहिए यार।
अच्छा, सेलिब्रिटी नहीं आ पाता है।
अरे नहीं, अपने
वो चलेगा चलेगा चलेगा, कोई बात नहीं, मैं अंदर
ऊपर से वो है ना, डायलॉग डाल देते हैं वीडियो में।
रोल है क्या?
ये कौन आया पीछे?
चौथी स्क्रिप्ट लिखवा दो क्या आज आप?
मैं ये लिख लूँगा।
गई है अलीगढ़ के सामने, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, लंबा हो गया।
क्या कहते हैं?
बहुत टाइम तक खड़ा हो गया था, उसको लगा सोचा होगा कि मैं पहले रोक के
नहीं, बाइट नहीं कर रहा भाई।
पीछे आ जाओ, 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 पीछे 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 आ जाओ।
नहीं, मैं बाहर खड़ा हूँ।
चलो चलो।
पूनम मैम भी।
Sir right में।
हाँ चलो आ जाओ आ जाओ।
पूनम को छोड़ देते हैं, तब नहीं मिलेगी।
राजा भाई पूनम को छोड़ दो, नहीं तो तब्बू नहीं मिलेगी।
मैं पकड़ लूँ पूनम को, चलेगा?
हाँ क्या पूनम धीरे धीरे जाएगी, पकड़ेंगे ना। ओ यार
सब एक साथ आ गया।
मार लेते फटफट।
एक सेकंड,
बात करनी है?
कहाँ से करेंगे कैमरा तो
Right, ma'am, everyone to your right. To your right, to your right, everyone, Shreya ji to your right.
ये आपके लेफ्ट में सब लोग।
तीनों लोगों को एक साथ बाइट करो ना।
हाँ हाँ
भाई, तीनों का बाइट एक साथ करो।
पीछे आना, पीछे आना।
Side side.
गाड़ी में बैठने जा रहे हैं, गाड़ी में बैठ गए।
तबू मैम बाइट।
गाड़ी में बैठ गए।
फोटोग्राफर घेर लिए यार, नहीं तो बाइट के लिए पूछ लेते।
Sir to your right, sir both of you to your right, to your right.
Sir Manoj ji आपके लिए सर एक सामने।
दोनों गाड़ी में बैठ गए।
Thank you sir. आपके सोलो कर लो।
हाँ
सामने सामने, बिल्कुल सामने।
एक यहाँ पे सामने देखिए।
चलो भाई पीछे पीछे आके बाइट बाइट कर लेते हैं।
हाँ जी, हाँ हाँ
रेडी। तो कैसे रही फिल्म?
बॉस ऐसा है ना, मेरी गुजारिश है कि प्लीज़ सब लोग ये फिल्म देखिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल्म है और कुछ ऐसे परफॉर्मेंसेज है इसके अंदर जो आपको बहुत ही रेयरली देखने को मिलेगा। Manoj is outstanding in the film, Rajkumar is very good in the film, और हंसल ने जिस तरह से इसको ट्रीट किया है अभी तक, मतलब I am in the same phase of the film. और मैं चाहूँगा कि जितने दर्शक, अगर आपको अच्छी सिनेमा देखनी है तो प्लीज़ आकर देखिएगा, ये मेरी रिक्वेस्ट है। बाकी सब तो आप देखते ही हैं, तो ये फिल्म ज़रूर देखिएगा।
सर ऐसी स्क्रिप्ट बहुत कम लिखी जाती है, तो कितना बड़ा दोष है राइटर्स का कि कुछ भी लिख देते हैं वो बन जाता है।
देखो ऐसा है ना कि ये मैंने कहा कि ऐसी फिल्म बड़ी रेयरली बनती है, तो ये मौका है, आप लोग इसको गवाइए मत, आप प्लीज़ आके देखिएगा। I was very moved by seeing this film and I think it's a very important film, please आके देखिएगा।
Thank you so much. Thank you. Thank you.
बहुत ज़्यादा बात नहीं करेंगे, आपको लग रहा है हम लोग के बुक पे कुछ नहीं।
नहीं देती है। फैशन शो के दिन गया था तो भी मना कर रही थी।
सर लेफ्ट में देखिए, सर बैक लेफ्ट।
भाई साहब थोड़ा पीछे हो गए।
एक मिनट सर, यहाँ पे एक लास्ट पिक्चर है,
एक मिनट जी, एक
मनोज सर
अरे बात
सर सामने देखिए सर, यहाँ पे सर, सर
हो गया, एक मिनट सर।
आप दोनों का एक चाहिए और सोलो पिक्चर चाहिए।
आप लेफ्ट में देखिए सर, एक मिनट हो गया, मैं हट ही जाता हूँ ना, मैं हट ही जाता हूँ, एक मिनट।
अब सर यहाँ पे देखिए सामने, दोनों दोनों यहाँ पे सामने।
चलो मार लिया, आप मारो,
सर लास्ट आपका एक सोलो, आपका सोलो बहुत।
आप सोलो, आप सोलो, आप सोलो।
मनोज जी बाइट्स कर लेते हैं।
जी जी।
मनोज सर, जो मनोज सर,
मनोज जी आपकी स्माइल बता रही है काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला है।
नहीं, अच्छा देखिए, स्माइल इस बात की है कि सारे दोस्त आए थे देखने के लिए और सबको अच्छी लगती है, तो अच्छा लगता है कि अपने दोस्तों को जो है निराश नहीं किया, इस बात की स्माइल रहती है। और अच्छी बात ये भी, अभी हम लोग शो के बाद अभी हम लोग दिल्ली के लिए निकल रहे हैं। कई दिन से, कई रातों से जो है हम लगातार काम कर रहे हैं और एक ऐसी फिल्म को जिसमें हमारा विश्वास है उसको जितने लोगों तक पहुंचा सकें, लोगों को बता सकें इस फिल्म के बारे में, ये कोशिश है। बस 2-3 दिन की और कोशिश और करनी है, जिसको लेकर खुश हैं कि कोई यूनिट साथ में है, सब लोग इतने दिन से साथ में काम कर रहे हैं और अब हम साथ में हम दिल्ली जा रहे हैं। इसके बाद फिर फिल्म रिलीज़ हो जाएगी, दर्शकों का इंतज़ार रहेगा कि वो उस फिल्म को आके पूरे तादाद में देखें। और जैसा भी है, एक अच्छी फिल्म है और हमें बहुत गर्व है इस फिल्म पे।
क्योंकि सर जितने आपके मित्रगण हैं सबके सब आपकी सराहना कर रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं, तो आप पहले से तैयार थे, आपको इतनी तारीफ मिल चुकी है कि तारीफ का असर होता नहीं होगा।
नहीं, ऐसा नहीं होता है। आप हर शो जो होता है उसमें अलग अलग तरीके के लोग आते हैं, अलग सोच के लोग आते हैं और किसका क्या रिएक्शन होगा ये पता नहीं होता है। तो ये और सब के सब समझदार हैं, सबका अपना एक्सपीरियंस है। तो हर जो आदमी आकर के आपसे बात करता है उसकी एक सोच होती है, उसकी अपनी एक राय होती है और वो राय देता है, हम सुनते हैं उसको। उसमें हर चीज़ जो है अच्छी नहीं होती है। हो सकता कई बार एक आध चीज़ जो है वो बोलते हैं जो उनको ठीक नहीं लगी या उससे उनको ऐतराज़ है या वो उससे सहमत नहीं होते हैं, लेकिन वो बहुत छोटी चीज़ होती है, हम उसको मान लेते हैं और फिर हम आगे बढ़ जाते हैं।
जी, क्योंकि सर क्योंकि इतनी प्रेज मिली है, कुछ कुछ क्रिटिसाइज भी हुआ है, किसी ने कुछ आपको ऐसा बोला है कि
अभी तक क्रिटिसिज्म हुआ नहीं है <laughs> और दुआ यही करते हैं कि सबको अच्छी लगे और सारे दर्शक देखें और इसको सराहें।
Professor Siraj जो थे इस दुनिया में थे और उनकी ज़िंदगी पे ये फिल्म बनाई गई है। उनकी यात्रा को हमने ये श्रद्धांजलि दी है और आशा करते हैं कि सारे दर्शक जो है वो उनके इस पूरे जीवन को सराहेंगे।
मनोज जी आपको,
सर क्या लगता है अलीगढ़ के बाद एक नया कंपटीशन शुरू हो जाएगा सिनेमा में या फिर एक नया दौर शुरू हो जाएगा?
नहीं, अलीगढ़ से हम यही उम्मीद करते हैं कि फिल्म ज़्यादा से ज़्यादा दर्शक देखें ताकि इस तरह की फिल्में ज़्यादा बने और जितनी कहानी प्रधान फिल्में बनेंगी उतना इस इंडस्ट्री को फ़ायदा होगा।
और मनोज जी कह सकते हैं आप हर एक फिल्म के साथ अपना ही स्टैंडर्ड आप बढ़ा रहे हैं, अपने लिए आप एक कंपटीशन बढ़ा रहे हैं।
देखिए, वो हर एक्टर के लिए ज़रूरी ये होता है कि आप कंपटीशन अपने अपने काम से अपने आप से करें। पिछला जो काम किया है आपने उससे आगे आपका विकास हो, आगे आप अच्छे और अच्छे एक्टर बने। और आगे भी मेरी यही इच्छा रहेगी कि मैंने जो काम किया है अलीगढ़ में, इससे जो सीखा है उससे मैं और आगे की तरफ और अच्छा बनने की कोशिश करूं।
राजकुमार सर के साथ आपने काम किया फिल्म में, क्या लगता है आपके बाद सिनेमा में राजकुमार सर आपकी जगह ले सकते हैं?
राजकुमार सर बहुत सारे लोगों की जगह ले सकते हैं, बहुत ही अच्छे अभिनेता हैं और मैं छोटा एक्टर हूँ इस मामले में, लेकिन वो बहुत ही काबिल इंसान है और बहुत ही काबिल अभिनेता है वो।
मनोज सर, जब आप कभी भी स्क्रिप्ट पढ़ते हैं तो पहले एंटिसिपेट कर लेते हैं कि ये हिट होगी, सुपर हिट होगी, या फिर आप अपना काम करते
नहीं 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 नहीं, हिट सुपर हिट तो बड़े से बड़े दिग्गज को पता नहीं चल पाया इस इंडस्ट्री के इतिहास में। तो नहीं, चयन आप करते हैं सिर्फ इसलिए कि कहानी आपको अच्छी लग रही कि नहीं, किरदार आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, उस पर आप चयन करते हैं।
हैं, चयन कैसे करते हैं स्क्रिप्ट का? जी, अब जो कहना एक शॉर्ट फिल्म आई आपकी तांडव, वो बहुत सारे लोग देख रहे हैं और सबसे ज़्यादा व्यूअर्स हैं उसके, तो उसको आप उस कहानी को आपने कैसे चुना?
जी।
बिल्कुल ही
कुछ नहीं, वो देवाशीष मखीजा है, उनके साथ एक फ़िल्म कर रहा हूँ मैं। उन्होंने जब तक फिल्म हो नहीं रही थी तब तक हमने सोचा कि चल करके एक शॉर्ट फिल्म ही कर लेते हैं।
जी,
बहुत इंतज़ार कर लिया था हमने। अब उस फिल्म को एक प्रोड्यूसर मिल गया है, उस पर काम चल रहा है और जल्दी ही उस फिल्म की शूटिंग भी शुरू करेंगे हम।
लेकिन जो आपने पात्र निभाया है, ऐसा कोई हवलदार हो देखा है आपने अपने व्यक्तिगत जीवन में?
मैंने हवलदार तो बहुत देखे हैं, लेकिन इस तरह से नाचने वाला हवलदार मैंने पहली बार देखा था। लेकिन वो भी एक ऐसा वाक़या है कि जो सच में घटा और वो जो घटा वो भी दुनिया ने देखा, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो सच के करीब था।
Thank you so much sir.
Thank you, thank you.
Thank you so much.